अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में दबाएं इस बेल आइकन को ताकि नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
Hello everyone, welcome to StudyTube. देखिए, कुछ दिन पहले ही मैंने एक वीडियो अपलोड किया था अमर उजाला न्यूज़पेपर से, जिसमें ये बातें लिखी गई थी कि दो करोड़ लगभग ढाई करोड़ स्टूडेंट्स एग्जाम देने हैं रेलवे ग्रुप डी के, यानी कि नब्बे हज़ार पदों पर जो वैकेंसीज आई है ग्रुप डी अल्प एंड टेक्नीशियन। तो ऐसे में स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा हैं, तो एग्जाम तकरीबन एक से डेढ़ महीने, डेढ़ महीने से ज़्यादा एग्जाम दिन लगेंगे इस एग्जाम को कंडक्ट कराने में। और ये आपके सामने न्यूज़पेपर है हिंदुस्तान ई पेपर तीस मई 2018 की, यानी कल की। साथ में देख लीजिए पृष्ठ संख्या चौदह है और बरेली देहात एडिशन है, ताकि ये सब मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप खुद भी देख लेना अपनी आंख। अब इसमें देखिए आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, ये पांच चरणों में होगी रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा। इतना ही नहीं, इसमें पूरा डेट अनाउंस किया गया है कि कब कब आपकी एग्जाम होनी है पाँच दिनों के अंदर, पाँच दिनों में। तो ये मैं आपको जूम करके आपको डिटेल में दिखाता हूँ। जूम करने पर हमें कुछ ऐसा दिखता है। देखिए, नाम के आधार पर परीक्षा कार्यक्रम, यानी कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में एग्जामिनेशन होगी बारह अगस्त को, अठारह अगस्त को, छब्बीस अगस्त को, नौ सितंबर को, सोलह सितंबर को। अमर उजाला न्यूज़पेपर में कहा गया था कि डेढ़ महीने, डेढ़ से दो महीने लगेंगे एग्जाम कंडक्ट करवाने में, क्योंकि ऑनलाइन परीक्षा सेंटर भी बहुत ही कम है। तो ऐसे में इस बार काफ़ी ज़्यादा टाइट रहेगा और अच्छे से सेंटर को, अच्छे से सेंटर को रखा जाएगा ताकि किसी भी प्रकार की कोई गड़बड़ी ना हो पिछले बार की तरह। लेकिन इस न्यूज़पेपर में ऐसा कहा गया है कि पाँच दिन के अंदर परीक्षा हो जाएगी। अब देखिए डेट भी दे दिया हुआ है, दस दिन पहले एडमिट कार्ड भी आ जाएगा। तो ये बातें मुझे भी डाइजेस्ट नहीं हो रही है। मैं आपको नहीं कहूँगा कि आप बिल्कुल इस पर भरोसा करें, बिल्कुल ही पूरी तरह से आप इस पर भरोसा नहीं कर सकते हैं, ना मैं कर रहा हूँ ना आप कीजिए। बस आप इतना एक सुन कर रह जाइए कि हाँ, मैंने हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में मैंने देखा था कि पाँच दिन में एग्जामिनेशन खत्म हो जाएगी। आने वाले दिनों में हम लोगों को पता चली जाएगा कि क्या सच है क्या झूठ है। और पाँच दिन में एग्जामिनेशन खत्म करवा देना, क्योंकि एसएससी में पैंतीस से चालीस लाख स्टूडेंट्स एग्जाम देते हैं तो एक महीने लगते हैं एग्जाम कंडक्ट करवाने में ऑनलाइन, और ये तो इसमें ढाई करोड़ स्टूडेंट्स एग्जाम देने हैं तो पाँच दिन में कैसे पॉसिबल है। तो इसी कारण से मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि ये सच है। बाकी बात आने वाले टाइम में तो पता ही चल जाएगा, और आप भी पूरी तरह से इस पर विश्वास मत करना, आने वाले दिनों में हम लोगों को मालूम चल ही जाएगा। तो फिलहाल ये न्यूज़ आपसे शेयर करनी थी। Thank you so much.